साथ वन उसकार बहुत स्वागत है हमारे इसे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में जेनरल साइंस के मास्ट इंपोर्टन कोश्चन आंसर का पार्ट नाइन करेंगे इसके पहले जिस पे आठ वीडियो जो अल्रेडी अपलोड कर चुका हो अगर आप उससे देखना चाहें तो उसका लिंक जो है आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से जो है आप उ जुरूर सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में जो है बेल आइकन थी ओन कर लिजेगा तो चले दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं टोस्तो yas much अरे आउता हिए अर जो अपिद् strengths अपशन से तो आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और लास्त तक जुरूरु देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक चुरू करें तो चले दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस्ट में शीयोग गास का गुण क्या होता है वो हता है दोस्तों उद्दासिन काफी महत्पुल कोशन है दोस्तों नेश्ट कोशन है और सन्योजु इलेक्ट्रान के संख्या अधिक्तम कितनी हो सकती है वो अनिमारे रूप से रहते हैं, वो रहते हैं दोस्तो हाइड्रोजन, ठीक है, नेस्ट कोश्चन है, रक्त का कितना परतिसत भाग पलाजमा होता है, वो ता दोस्तो पजपन परतिसत, रक्त का कितना परतिसत भाग पलाजमा होता है, दोस्तो पजपन परतिसत, नेस्ट कोश्च अमासे में भोजन का पाचन किस माध्यम से होता है दोस्तों अमासे में भोजन का पाचन जो है अमलिय माध्यम से होता है नेस्ट कोश्चन है भस्म छार का लिटमस पत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है वो पड़ता है दोस्तों लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है ठीक है नेस्ट कोश्चन है दिया सलाई को बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है दोस्तो लाल फासफोरस का काफी महत्पूर कोश्चन है दोस्तो नेस्ट कोश्चन है किटारू नासक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है दोस्तो बिरंजक चून का किटारू नासक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है दोस्तो बिरंजक चून का ठीक है साबुन बनाने की परकिरिया को क्या कहते हैं वो कहते हैं दोस्तो सेंपोनिफरकेशन नेस्ट कोश्चन है परतेक ब्रीक यानि किडिनी के भार कितना होता है वोता है दोस्तों 150 घरा परतेक ब्रीक यानि किडिनी के भार कितना होता है दोस्तों 150 घरा नेस्ट कोश्चन है 24 घंटे में मनुष्य लगभग कितना मुत्र उत्सर्जन करता है वो करता है दोस्तों लगभग 1.5 लीटर ठीक है नेस्ट कोश्चन है हार्मोन का क्या कार है वो है दोस्तों सभी परकार के राष्टानी किरियाओं को नियंत्रित करना नेस्ट कोश्चन है राइबोजम किसकी सतह पर होती है वो थी है दोस्तों एंडोपलाज्मिक रेटिकूलम पर ठीक है नेस्ट कोश्चन है परतिवर्ति किरिया का संचालन केंद्र है वह दोस्तों मेरुडंड परतिवर्ति किरिया का संचालन केंद्र है दोस्तों मेरुडंड नेस्ट कोश्चन है तंत्रीका तंत्र की रचनात्मक तथा क्रियात्मक की काई क्या है वह दोस्तो निवरान तंत्रीका तंत्र की रचनात्मक तथा क्रियात्मक की काई है दोस्तो निवरान नेस्ट कोश्चन है भारत में खुजा गया प्रथम कंप्यूटर वाइरस कौन सा था वो था दोस्तो सीब्रेन नेस्ट कोश्चन है सुहाग का रसाइनिक नाम क्या है दोस्तो सुहाग का रसाइनिक नाम है बोरेंस काफी महत्पूल कोशन है दोस्तो नेस्ट कोशन है पेनिसिलीन का मुख्य स्रोत क्या है वह दोस्तो कोवक पेनिसिलीन का मुख्य स्रोत है दोस्तो कोवक नेस्ट कोशन है कोकीन का मुख्य स्रोत क्या है वह दोस्तो एरिथ्रोज, जैलोन, कोका ठीक है नेस्ट कोश्चन है पीत रसको स्रावित करता है वो करता है दोस्तो यकरित चिसको लीपर पोलते हैं ठीक है फलोकाध्यन क्या कहलाता है दोस्तो फलोकाध्यन जो है पोमो लाची कहलाता है मस्टिष का सबसे बड़ा भाग कौन सा है किये थे लाइक्रीमल गरंथिया स्रावित करती है जो है आसू स्रावित करती है नेस्ट कोश्चन है ब्रह्मार्ण में सरवाथिक मात्रा में पाय जाने वाला तत्वा कौन सा है वह है दोस्तो हाइड्रोजन सेफ्टी लंप के अविसकारग कौन है दोस्तो सेफ्टी लंप के अविसकारग की बात करें तो है दोस्तो है हैंफरी टेवी समुद्ध के गहराई किस से अंतर से मापी जाती है काफी महत्वर कोशन है दोस्तो नेस्ट कोशन है परकास के तरंग सिधान्त का पर्तिपादन किस ने किया था वो किया था दोस्तो न्यूटर ने next question है एक किलोवाट घंटा बराबर होता है वो था दोस्तों 3.6 गुन्हें 10 के पावर 6 जुल के पराबर next question है कितना degree centigrade को परम सुनने ताप कहा जाता है वो कहा जाता है दोस्तों माइनस 273 degree C को ठीक है काफी महतपुल कोशेंच है इसमें बताना है कि राकेट को उड़ाने में कौन सा इंधन इस्तिमाल किया जाता है दोस्तों चार अप्षन आपके सामने तरह के अप्षन E कोईला अप्षन B तरल हाइड्रोजन अप्षन C मिथिलान या फिर अप्षन D यूरेनियम तो दोस्तों आप इसका अनसर जोगा कमेंट बक्स में जरूर बता हैं और आपको यहाँ पर मिलते र